अब कुल मॉनिंग माई डिया रेसेजेंट जैसा कि हम लोगों ने सम बेसिक फंडामेंटल कांसेप्ट और गिनिक कंपाउंड पढ़ लिया गया था इसमें हम लोगों ने डिगरी कार्ब कार्बन की डिगरी या फंक्शन गुरूप की डिगरी इस क्या होती है वह सीख लिया और रिटेंड नेंजो पुराने नेम होते हैं और गिनिक कंपाउंड के जो इंडिया या दूसरे देशने पहले आएपसी के आने से पहले जो नाम होते थे वह किस तरीके से होते थे ठीक है वह इस इसमें फॉर्णा सा पढ़ेंगी कि क्या होगा कि आगे जब आगे पढ़ क्या होता है ठीक है बटा है कि अधिक एधिक ने में पेचर क्या होता है विटा देखो अधिक एधिक एधिक है है इसमें हम लोग सीखें किसका एलकेन का सीखेंगे तो सबसे पहला जो पॉइंट है वह नॉर्मल कि कि नॉर्मल इसको इंडिकेंट कैसे करोगे एंस से जिसकी कंडिशन क्या होती बटा कंडिशन या ओती है कि नो ब्राँच नो ब्राँच uh and ज्ब्रेस् हैं पर विक कमपने और कम आ सब्प़ोदिव सांज कर तक आ समीद लिए자기ส विजटे लिएक कार। कि नो ब्रांच और अर्गनी कंपाउंड तो मतलब क्या कि सीधी रेखा में और अर्गनी कंपाउंड होना चाहिए उसके इंदर कोई ब्रांचेस नहीं होनी चाहिए इसे एक्जाम्पल के तौर पर कि यह क्या है नाम बताओ इसका एक दो तीन चार चार के रिए करते ब्यूट सारे सिंगल पॉंड है एन हो जाएगा बट यहां पर आप क्या लगा दो करें लगा दो है यह ट्रेविल ने हो जाएगा इलके नार्मल ब्यूटेन ठीक है वाटा और जैसे कि इसका नाम किया जागा बट एक दो तीर चार पंच इसका नार्मल फंटेन जब ॉन नर्मल चैब और क्या कंपांट में कोई प्रांच नहीं होंगी और कि निग कंपौन्ट्ट किस हो Guru इस्टच लाइन यह ठीक है दूसरा पॉइंट है आईसो आईसो दूसरा पॉइंट कहे वाटा आईसो इसकी कंडिशन क्या है इसकी कंडिशन है कि टू मिथाई टू मिथाई आईस आईस only one branch टू मिथाई आईसो only one branch and the number of carbon carbons 4 to 6 यहनी कि 4 to 6 carbon होने चाहिए और दो नंबर पर है और यह ब्रांच क्या होनी चाहिए के और एक होनी चाहिए जैसे तो इसका नाम क्या हो जागा बटा आईसो कि द्यूटेन वैसे आइपक नाम क्या होगा इसका बटा बताओ आइपक नाम क्या होगा प्रोपेन होगा आप एक चीस समझ लो क्या कि दो नंबर पर होना चाहिए टू मिथाइल एक ही ब्रांच आइज ओंली वन ब्रांच तो मिथाइल एक ओंली ब्रांच एंड नमबर आप काबन इस फो टो सिक ठीक है तो उसको बोलोगे आईसो बोलोगे दूसरा जैसे यहां पर कि यह दो नंबर पर है क्योंकि नब जिसा ब्रांच यह उद्धर से नंबर करोगे 1234 तो क्या हो जागा बताओ आई सू इतने नंबर पर नहीं पांच है आई सू पेंटेंच यहां पर सारे कार्बन कर लिए जाए यह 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 में होती थी ना बट इसमें असा नहीं है क्यों अगर इसका एक नाम देखें तो क्या लिकूंगे बटाओ लोगर तू में थाई कि ब्यूटेन कि यह आएगा तो इस तरीके से आप आइसो का भी नान डिक सकते हैं ठीक है अब इसके बाद जो लास्ट पज़ता है वो होता है नियो जा होता बटा नियू कि नियो नियो में कंडेशन क्या है बटा बता हो तो कॉमा तू डाय में थाईल आइस आइस ओनली प्राम्ट ठीक है तू कॉमा तू डाय में थाईल एस ओनली ब्रांच कि आएंड नंबर आप कार्बन कर्बन कित्ते हो गए बटा है फाइट टू सेवन है अब दो ब्रांचे जो नीची टू कॉमा टू डाय में थाई अब फाइट इसी कि यहां लिखा वह ऐसे ठीक है ऐसे लगा तो कि नंबर आप कार्बन होगे बटाओ पांच हो गए आज हो गए और प्रांचे किस्तीं दो इसको नाम कर जाए नियो पेंटेन नियो पेंटेन और इसको नाम इसको क्या होगा बटा बताओ क्या होगा टू कॉमा टू कि या प्रोपेन कि एक दो तीन चार एक दो तीन चार दो नंबर पर लगा तो क्या हो जागा नियो ब्यूटेन नियो क्या हो जागा एक दो तीन चार बांचे एक्सेल इस तरीके से आप ट्रेविल नेम होते हैं और दूसरे आप लोग जानती ही हो तो नाम आपको नहीं पता थो मैंने आपको बता दिये हैं अब नेक्स टॉपिक आप पढ़ना है ठीक है चलो नोट कर लो अब नेक्स टॉपिक है तमारा फोर नंबर पे आईसोमेडिसम आईसोमेडिसम ठीक है नेको बटा आई पेसी आपको मैंने पढ़ा दिया है आप लोग जो लोग नहीं पढ़े हैं एक बान नोट से रिवाइस कर लें क्योंकि आईसोमेडिसम में आई पेसी नेम अमरिके चर्व बहुत ज्यादा आएगा बहुत ज्यादा यूजेज आएगा इसका तो आप लोग बहुत तरीके से इसको समझना है और सीखना है क्योंकि जो अगे चैप्टर्स हैं जिसे अलकायल है आपको बना तभी पहोंगे जब आपको आई पेसी और आईसोमेरिसम आता होगा ठीक है बटा तो आईसोमेरिसम आईसोमेरिसम होता क्या है और यह किसने सबसे पहले आप इसको प्रपोस किया बद जी लिए साइंटिस्ट है थिक है उन्होंने म को प्रपोस किया आईसोमीन होता है सेम मेरिसम पार्ट मतलब जिसके सेम पार्ट हो balancing appeared तो आईसोमेरिसम दिसे दिसे बच्वन में तो मेरे टू और मोर देन टू कंपाउंड मतलब दो या दो से अधिक कंपाउंड जिनका मॉलिकुलर फाम्मला सेम हो बट उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी में क्या हो बटा डिफ्रेंस अगर आ जा रहा है तो वह एक दूसरे के आईसो मर्स होंगे और इस फिनोमना इस कॉल क्या आइसोमेजम तो आइसोमेजम को डिफिनेशन क्या होगी बटा दो इस नेशन क्या होगी तो और मोर दैन तू कंपाउंड मोर इस्थरीन ड्रॉपर्टीव खहु ठीजुऎ आइसयशन का ल्मानीद मपाउंड होगी खार 1 या विदिकल physical and chemical properties are called isomers and this phenomenon is called isomersom ठीक है जैसे एक्जाम्पल के तोर पे जिसे हमने लिया एक्जाम्पल के दोर पे एक्जाम्पल के दोर पे दोर पे जिसे माने यहां लिया च थ्री और यहां पर लिए हमेंने सी एस थ्री और सी एस थ्री ठीक है यहां पर देखो देखो मॉलिकुलर फामूला देखो क्या है मॉलिकुलर फामूला हो नंबर होता है एक दो सी टू एच कितने हैं छे हैं और सिक्स और यहां भी देखो मॉलिकुलर फामूला कितना बटा है कितने हैं सी दो है एच कितने शिक्स है और पूर है टीक है फीजिकल स्टेट कैसी है यह यह रून टंप्रेचर पे क्या रहता है लिकुड फॉर्म में रहता है लिकुड फॉर्म में रहता है और यह इसकी फिजिकल स्टेट आएगी वह रूम टंप्रेचर कैसी रहती है बताओ ग्यास एगतर इसकी रिक्ष्षन वेटा पिन कि इसकी रियक्ष्षन सूडीएं से इस सराड दोगे हमस्ते किसी एलकोहल कि यह क्या होता है यह hydrogen ग्यास सूडीन क्या है है इंड है यह और यहाँ कि नो रियक्शन ठीक है और अगर इसकी एक्षन हाइटोजन आयोडाइट से करा दो हूँ है इसकी क्या बन जाएगा सिस्ट्री तो आई है यहां भी क्या बन जाएगा कि सिस्ट्री आई यह में थाले कौन यह हुब सौर्णी यहां पर भानीगा इसका ड्यक्षोड हो जाएगा है यहां बन जाएगा यहां बन जाएक इंब Price इसका मोलेकुलर फार्मॉला सेम है ठीक है बट फीजिकल और केमिकल पॉपर्टीज क्या रहे हैं डिफ्रेंट आ रहे हैं कि नहीं तो ऐसे दो कंपाउंड ठीक है या दो से अधिक कंपाउंड जो जिनका इसका मोलेकुलर फार्मॉला सेम बट डिफ्रेंट इन केमिकल और फीजिकल प्रॉपर्टीज क्या हों तो समझ जाओ वह दो एक दूसरी के क्या होंगे आइसो मार्स होंगे और इस फिन्योमिना को क्या बोलेगे बटा रोलो कि आइसो मेरिजम बहुत है ठीक है तो नोट कर लो कि अधिक क्लासिफिकेशन और आइसो मेरिजम होता है क्या क्या होती कंडिशन वह देख लो मैं यह दो एक नग्ती मीन होगे हो पालसिफिकेशन और आइसो मेरिस्म इसको दो पार्ट में बाटा गया पहले तो पहले है इस्ट्रक्चरल आईसोमेलिजम इस्ट्रक्चरल आईसोमेलिजम यहां पर इस्टीरियो आईसोमेलिजम इस्ट्रक्चरल आईगा जो पहले यहां पर इस्टॉप्चर लिखा यहां पर इस्ट्रक्चर में रहेंगा तो यहां पर यह जो इस्ट्रक्चर आईसोमेलिजम तो झाल सेम रहेगा, बट डिफरेंट इन इन इस्ट चर्ड ठीक है, यहां पर बै क्यों को ब्टाइं, इस एस इस यह आईसप्रेंट अंधनों, के इस घुडू ए दूटो चर्डू अबटा। इस डिफोरेंट इन इस तश्रप्टाइब है थी कि मतलब दो दो टो पोड़ मौर्दन टू और निगांट बिच वह सें क्या बटा से मोलेखिलर फॉम्वला बट डिफरेंट इन स्टॉक्चर्स और का बटा इस्ट्रक्श्चर बाइसों ठीक है तो इस की बज़ी से राइस होगा और यहां पर क्या है क्या बटा मताओ इस स्टीरियो मतलब समझते हैं इस पर इस स्टीरियो इस पर बहुता है इस पर आपके जगा जहां पर होगी यह यह हम और इस पर मितलब होता है इस पर इस में आइटम्स का ओरियंटेशन कि उनका इस पर में किस तरीक इसा हो इसका ओल्यकुलर फामला सेम होगा ठीक है और फीजिकल हो सकता है कि फीजिकल परडिज भी सेम हों बट उनका और उनका अच्छाबड़ उनका पर इस पर इस सब्सक्राइब क्या निखो के इस स्टीडिस इसमेरिजम इस इसमेरिजम इस अराइज इस दू तो अरेंजमेंट ऑफ और मॉलेक्यूल एलमेंग ऑफ और मॉलेक्यूल मॉलेक्यूल इन दाइस प्रेस इस प्रेस की डिफरेंट की वजह से एक इसमेरिजम इराइज होगी इसको क्या बोला जाएगा स्टेडियो इसके टाइप होते हैं पास टाइप के पहले नंबर होता है चैन आइसमेरिजम इसको सी आइस आटकट में बोलते हैं कि दूसरे नंबर पर है तो जीशन आइसमेरिजम कि याई तीसे नंबर पर है फंक्शनल आइसमारिजम फंक्शनल आइसमारिजम फंक्शनल आइसमारिजम में अट्रामरिजम कि इसको रहना तो एंग फिफ्ट पे हैं कि टॉट्टो मैंदेजन इसमें से यह हैं यह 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 आपके बहुत जो है बहुत बार काम आएगा इसको तोड़ा सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसको ज़िए समझने नहीं भदा इनको त्निट स्मिज़ा देंगे बड़ा है इसम्मी Sakrach एक इसके टाइप किया हं इसके हैं पहले से सब्सक्राइस के चिए क के दूसरा है ऑप्टिकल ऑपड़ी सब्सक्व यह दोनों आपको पाड़ने है ठीक है बटा तो चैन आइस्टों मेरीसम जैसे यहां पर मैंने बताया था कि जो पहले वर्ट लिखा होगा इस उसी की वज़े से आएगा यहां पर स्टक्चरा मतलब इस तक्चरा में डिफरेंस यहां पर चैन में डिफरेंस पुरिशन तो प पर अलग लगे इस दिनों से इन तीनों से बट आपको चैन आइसमेरिजम पूजिशन आइसमरिजम वह फंक्शना से बहुत अच्छी से पढ़ना है ठीक है चलो नोट कर लो चलो बटा पढ़ते हैं स्टक्चरा इसमेरिजम के तो टाइप से पहले पर नंबर में कहों सा टाइप सा बटा चैन आइसमेरिजम चैन आइसमेरिजम कि आइए ठीक है इसके डिकेशन क्या होगी वेटा टू और मोर दैन मोर दैन तू कमपाउंट्स विच्छ व पून उंबर मोर देव झाउंट्स फिर्टन вн अब आउंट्स व अब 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 मेंचेन मेंचेन तो जानती होगे पैरेंचेन जिसको रूट वर्ड बोलते हैं मेंचेन या रूट वर्ड मेंचेन और साइड चैन जो ब्रांच होती है या ब्रांच साइड चैन्ज सो सी आई ठीक है अगर हम कंडिशन देखें बटा कंडिशन आओ सी आई क्या होगी बटा बताओ बताओ पाहली कंडिशन तो यह है कि मोलेकुलर फार्मूला क्या होना चाहिए बटाम सेम होना चाहिए ठीक है अगर उस मकंडों में कोई मल्टीपल बॉन जैसे डबल और फ्रीपल बॉन है तो वह क्या होने चाहिए वह दूसरे अगर में भी क्या होने चाहिए नशना है अगर कोई substitute लगा हुआ है सब्सक्राइब लगा है तो भी क्या होगा वाटा वो भी क्या होना चाहिए से जिसे नाइट्रो क्लोरो ब्रोमो दो एक में है तो दूसरे में वही होना चाहिए बट डिफ्रेंट कहा होना चाहिए में चैन कहा होना चीवाटा मैं चैन क्या हों डिफ्रेंट हो जाए साइड चैन क्या वाटा अभी क्या है इस तो में राइज होगी बैटा बोलो चाहिए राइज होगी मतलब अब लब क्या जैना इसमेजमेराइज होगी जैसे एक्जामपल के तोर पर देखते बटा कि अज यह थीज तो इसका मोल्यकुलर फाम्मुला देखो पहले इसका नाम बता चलो मोल्यकुलर फाम्मुला पहले देखे कि अब देखो अब देखो अब देखो ईसकी क्या यह व्ली पैरेंड मत्लं मेंचेन यह हुई बोलो मेंचेन यह हूई विक गवाम वेंचेन कि क्या होगा यह बोलो यहां पर मेंचेन क्या होगे बटा यह प्रोपेल कि यह स्काइब प्रोपेल यह कारबन फेज नहीं क्या ओना चीए बताओ यह जगा ब्यूटेल कि यह क्या हो जागा बताओ तू मेठाइल तू मेथाइल प्रोपेन देखो नंबर आप कारबन भी सेम बहुत नंबर आप कारबन सेम है और मेंचेन ने बस क्या रहा डिफ्रेंट यहां पर तीन ही जाद को मेंचेन में डिफ्रेंट डिफ्रेंस आगए नहीं तो समझ जाओ यह दो एक दुसरे क्या होगे चैन इसो मर्स होगा है और ठीक है बेटा बोलो यह क्या होगा यह चैनल होगा पासा मज़ा गई एक्जामपल नमबर दूसरा देखो कि एक होगा है कि यह कि दूसरा होगा और तीसरा अब दिख लो यह है यह दो तीन चार पांच अब बोलो समझ रहा है नहीं समझे रहो तीनों में कितने कितने कारबन हैं यहां होना चाहिए तो यहां पर इसमें होना चाहिए तभी दूसरे क्या कहलते हैं चैना इसमास कहलते हैं ठीके बटा तो यह क्या हो गए है एक दो तीन यह तीन क्या हो गए दूसरे के आइसो मर्स हो गए को से सिया हो गए ना बोलो है चैनल लिखो कि देखे वाड़ा तीसरा एक्सामपल जैसे यहां पर कार्बन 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 और यह का ठीक है यह फंक्सन गूर्प मैंने लिख दिया और यहां पर और दूसरा मैंने कुछ इस तरीके से लिख दिया जो बता हो यह दूसरे के क्या होगे चैन अिलिख होगे ठीक है बता सकते हो तुम देखो अगर इसका हम पक्राइघ्ड है तो एक îसे होगा क्या होगा कई अब यहां पर ब्यूट आया मतलब एक इतना है चार है यहां बताओ एक दो तीन ऐसे करोगा तो क्या होगा तो नमबर पर मेथाइल गूप लगा तो मेथाइल बताओ प्रोपेन होगे तो समझ रहो ना यहां पर देखो फंक्शन ग्रूप भी सेम है कि नहीं है इनके चैन में डिफ्रेंस आया है तो इसलिए एक दूसरे क्या होंगे बैटा यह चैन आइसमर्स होंगे ठीक है तो हमने अभी तक जो एक्जामपल बताया है वह किसके बताय किरता है बोलो में डिफ्रेंस की वजय से क् pendulum के बझे वजह से क्या होगा किस तरीके साइटेंस की भजे ह tasty difference आएगा देखो कि जैसे यहां पर मैंने है लिख दिप dud इप साइड से नहीं ऐसे यहां यह अबने लिखन कुछ ऐसे इसमें नमबर आप कारण बता बटा कितने हैं एक दो तीन चार पांच और इच्छे इसमें एक दो तीन चार पांच इसमें में चेंड बता बटा यहीं होगी में चेंड तो में चेंड क्या है से मैं पर भी है वाँ हुआ है बट डिफेंड क्या साइड चैन देखो यहां पे सी यह थाइल गुरूप लगा है अगे जैसे यहां पर मैंने लिख दिया एक दो तीन चार पांच छे यह और यहां पर दूसरा एक दो तीन चार पांच छे पताओ किसी होंगे की नहीं देखों नाम देखों करके एक दो तीन चार पांच आएक से डिफ्रेंस का इसका बताओं एक दो तीन चार पांच एक दो तीन पिरावाद वहरां थू में थाइट को किम थाइल थी में टैन ठीक है अब इसमें बता हूँ एक दो तीर चार दो कॉमा तीर डाइड में थाइल क्या एक दो तीर चार व्यूटेन कि यहां पर डिफ्रेंस किसकी वज़े से आया है वहां कि यहां हम पहला हुआ दूसरा यह वा तीसरा कि इसे हमने यह से लिख दिया तीसरी क्या होगा वाटास बोलो कि आपको यहां पर दोखो में चिन क्या है पर साइट चैंज क्या हो रहे एक दो एक ही में होगा तरबन यहां पर एक अपन यह दूखर साइट कर सकते हों यहां पर यहां पर और मैंच को तो भी डिफ्रेंट कर सकते हो ठीक है बटा है अगा है जिसे बटा हमने दोनों चीजों को डिफ्रेंस अगर करना है जिसे हमने लिखा है यह चीज कि कार्वन त्म क्या कर सकते हैं कि यहां लगा दे रहा रहें कि इस आपती है यहां सब्सक्वाइब साइड चेंज हो गया और में चेंज हो गई हो गई की नहीं हो गई बोलो बटा या इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं कि यह भी हो गया पास कारबन हो गई है कि अध्य को मॉलिकुलर फॉर्मला से मैं समय है कि यहां पर क्या होगा है सी फाइफ एच टेन एक दो ती चार पांच एच कितने हो गए पांच है दस हो गए यहां पर देखो सी फाइफ एच कितने हो गए दो पांच पांदो साथ तिंक दस यहां भी दस यहां बताओ इस कितने हो गए चार चार छे च चार दस तो आपको बहुत तरीके से ध्यान से देखना है इस चीजों को कि क्या चीजें हो रही है इन दोनों में क्या रिलेशन है तो मैंने क्या बता है कि अगर या आपको निकाल ली है तो स्याइव में क्या होगा भूलो तो में डिफ्रेंट्स आएगा यहां तो किसका डिफ्रेंट्स आएगा साइड चेंट का बस यह दुक्त इसके लिए जन ना इसमेरिदम के लिए ठीक है फिर पोजीशन अब कल बढ़ेंगे ठीक है फूर्टा ओके